पाटन प्रखंड के नावाजयपुर थाना अंतर्गत के ग्राम पंचायत नावा खास के नावा खाड़ा चौक से होकर हरिजन टोला जाने वाले रास्ते पर ग्रामीणों ने लगाया रात्रि के समय काम होने का आरोप। आपको बताते चले कि हरिजन टोला के ग्रामीणों का कहना है कि तकरीबन 10 वर्षों से इस रोड का कार्य नहीं हुआ है, लेकिन दिनांक 4 अप्रैल को रात्रि में ट्रैक्टर से मिट्टी मोरंग के कार्य का कराया जा रहा था। जब हम लोग सुबह उठे तो देखे कि पूरे रोड पर मोरंग गिरा हुआ है। जब इसकी जानकारी हम लोग मुखिया जी को दिए तो बताया गया कि इस मिट्टी मोरंग के कार्य में हम अपने स्तर से करा रहे हैं, किसी भी तरह के सरकारी फंड का उपयोग नहीं किया जा रहा है। ग्रामीणों का कहना है कि जब वो अपने स्तर से काम करा रहे हैं तो रात्रि के समय क्यों, उस कार्य को दिन में भी कराया जा सकता था। ग्रामीणों की मांग है कि हम लोग को मिट्टी मोरंग के रोड नहीं चाहिए। इस रोड पर कुछ दूर तक पहले से ही पीसीसी पथ बनते हुए आ रहा है, इस रोड को पीसीसी ही बनाया जाए और इस मिट्टी मोरंग को यहाँ से हटाकर रोड को खाली कर दिया जाए। जब R9Bharat की टीम ने नावा खास के मुखिया पति चंद्रदेव सिंह से बातचीत की तो पता चला कि ग्रामीणों की मांग थी कि ये रोड बहुत दिन से खराब है, जिसके कारण लोग आने जाने में गिर जाते थे। इस वजह से हमने उस पर मिट्टी मोरंग गिराने का काम किया है। इसमें किसी भी प्रकार की कोई सरकारी फंड का उपयोग नहीं किया जा रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं R9Bharat nationalNews channel और आज हम उपस्थित हैं नावा खास के नावा अखड़ा चौक के पास एक हरिजन टोला के नाम से एक रोड है, जिससे दक्षिण साइड में, जो कि रोड पे रात्रि के समय इसमें मिट्टी मोरम का काम किया जा रहा है।
दक्षिण साइड।
अभी तक इसमें स्पष्ट नहीं हुआ है कि इस मिट्टी मोरम के काम में या मुखिया जी संलग्न है या अपने कोटे से करवा रहे हैं या किसी किसी सरकारी फंड से है।
ये कोई पता नहीं है।
इसके बारे में हम लोग यहाँ आए तो लोग यहाँ पे हल्ला कर रहे हैं कि नहीं, हम लोग को इस मिट्टी का आवश्यकता नहीं है, इस मिट्टी का मतलब आगे से जो पीसीसी बनते आ रहा है वो हम लोग पीसीसी का कार्य करवाने के चक्कर में लगे हुए हैं। लेकिन इस पर मुखिया जी पाँच साल विगत में कुछ कर नहीं पाए, लेकिन बाद में अभी इन लोगों का कहना है कि इस पर मिट्टी मोरम का काम किया जा रहा है। तो कुछ ग्रामीण हैं, यहीं से हम बात करते हैं और जानते हैं कि मैटर क्या है। क्या नाम पड़ेगा आपका?
अनीता देवी मेरा नाम है।
अनीता देवी। तो ये क्या मैटर लेके आप लोग यहाँ सब अभी जुटे हुए हैं?
हम लोग ये सब चाह रहे हैं कि हम लोग का पीसीसी आवे, ये रोड का बहुत गंदगी हो जाता है, बहुत मवेशी आते हैं इस इस रोड में, तो मट्टी मोरम कर रहे हैं। हम बोले कि मोटी मोरम मत कीजिए, जब भी आएगा तो पीसीसी आएगा तभी बनाएंगे हम लोग।
मतलब आप लोग आप लोग का मतलब मांग है कि इस जगह पे पीसीसी का निर्माण किया जाए, लेकिन इसमें तो ये पता है कि ये मिट्टी मोरम रात में कब गिरा?
इसीलिए हम लोग हाला कर रहे हैं। पीसीसी आना चाहिए। रात में गिरल है, बारह बजे रात के।
रात में गिरा है ना। तो मुखिया जी इस पे सूचना दिए कि हम लोग ये नरेगा से काम करवा रहे हैं या सरकारी फंड से करवा रहे हैं?
कोई पता नहीं है, पता नहीं है हम लोग का।
मतलब ये अपने स्तर से काम करवा रहे हैं ना?
अस्तर से काम करवा रहे हैं।
कहने पर कहने पर बोलते हैं कि हम अपना पैसा से करवाते हैं, अपना पैसा से हम करवा रहे हैं।
क्या?
अरे अभी तक वार्ड से ही नहीं जानकारी है अभी।
हाँ।
आइए आप इधर आइए।
वार्डो नहीं जान रहा है कि काम।
मतलब इसमें वार्ड भी नहीं मालूम है, मतलब किसी भी यहाँ के लोग, मतलब किसी भी जनता को मालूम नहीं है।
हाँ। ना जनता के मालूम नहीं है किसी नहीं है।
मतलब ये रात्रि में ऑटोमेटिक आए हैं और लंच गिराए हैं।
हाँ हाँ, यहाँ गिराए हैं।
बस
अब अब सुबह में है जनता घेर लिया गाड़ी को। हाँ।
देख लीजिए यहाँ के जो ग्रामीणों का कहना है कि रात्रि के समय अचानक से रात में गाड़ी आई और गाड़ी लान के पूरा मिट्टी मोरम भर के यहाँ से चली गई है और कोई भी किसी तरह से कोई सरकारी फंड से नहीं बना है, इसका अभी कोई निराकरण नहीं है। और आगे भी पूछते हैं, क्या नाम पड़ेगा आपका? चाचा जी बिमली देवी, क्या मामला क्या है आप लोग को?
बिमली देवी। का मामला है? अथी पीसीसी का मामला है।
मतलब आप लोग का मांग है पीसीसी और ये जो मिट्टी हाँ तो मुखिया जी तो अपने फंड से करा रहे हैं ना, कहने का मतलब है।
हाँ पीसीसी हाँ एकदम मांग है। हाँ एकदम
तो अपने फंड से कर
अपना मर्ज़ी से कर रहे हैं हम लोग को कोई
अपने फंड से।
अपने फंड से करा रहा है तो पीसीसी न बनाइए
जानकारी नहीं है। हम लोग का कोई जानकारी नहीं है।
हाँ तब?
हैं?
मालूम नहीं है तो
जब मीटिंग मीटिंग में जब बात हुआ कि हाँ पी पीसीसी भुजा पट्टी हो रहा है तो क्यों माटी गिरा?
हाँ तो पीसीसी चाहिए। तब?
पीसीसी होना चाहिए।
मतलब आप लोग का मांग है कि इस पे पीसीसी
हाँ
हाँ क्यों माटी गिरा?
बनाया जाए ना।
हाँ।
क्या गिराने वाला क्या हकदार है?
नाली भी चाहिए दोनों साइड।
क्या बोल रहे हैं भैया?
पीसीसी भी चाहिए और नाली भी चाहिए दोनों साइड।
मतलब आप लोग को इस जगह पे पीसीसी भी चाहिए और नाली भी चाहिए।
हाँ और पानी टंक।
ओह, कितना दिन से रोड खराब है?
ये हो गया मतलब ये हो गया मतलब ग्यारह बारह साल से।
बारह साल से बारह साल से पहले से भी।
मतलब देख लीजिए ग्रामीणों का कहना है कि 12 साल से ये रोड तकरीबन खराब है और इसी रोड से इन लोग का आना जाना रहता है। और अभी कुछ, अभी कहीं भी अभी देखिए जब मुखिया की जो अभी चुनाव का हल्ला हुआ है तो हर जगह कहीं रोड का मरम्मत, तो कहीं कल का मरम्मत, तो कहीं हर चीज़ का टंकी का मरम्मत हर जगह कराया जा रहा है।
टंकी हो गया
आगे हम इस आगे हम इस विषय पर जानकारी लेंगे, यहाँ के जो मुखिया जी हैं उनसे हम बात करेंगे कि आखिर इस जगह पर नरेगा से काम हो रहा है या अपने कोटे से करवा रहे हैं।
हर गली हर में बन रहा है लेकिन यहाँ पे नहीं बन रहा है।
तब तक आप लोग बने रहिए और देखते रहिए R9Bharat national channel को।
और वहाँ रोड पे है ना जहाँ पे घुसते हैं तहाँ पर नली से कचरा है उसका घर बंगा साइकिल पार करते हैं तो बोलता है कि हमको घर पे चढ़ा के पार कीजिएगा।
अच्छा अच्छा, तो नली है तो उस पे विषय में आप लोग कभी बोले मुखिया जी को है कि तो आप लोग जब ऐसा समस्या है तो एक बार उनको सूचना कीजिए, ठीक है ना।
ये तो नहीं बोले हैं। ठीक है।
नावा अखड़ा चौक से सर जो आपको हरिजन टोला जाने वाला एक रास्ता है, उस रास्ता पे मिट्टी मोरम रात्रि के समय गिरा दिया गया है, तो उसमें मामला क्या है सर? आप उसमें क्या जानते हैं अभी तक? जानकारी तो होगा ना कुछ उसमें।
पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि इस पिछड़े हुए इलाका में आप आए और लोगों को पारदर्शिता दिखाए। वहाँ जो नावा खड़ा पर जो रोड काती है, वहाँ मैंने तीन टर्म में ढाई ढाई सौ फीट रोड बनवाया हूँ और अभी प्लान प्लस में उस रोड को चढ़ा दिया हूँ ताकि फंड आएगा तो उसको पीसीसी कर दिया जाएगा। हम जब जाते थे तो लोग बोलते थे कि मुखिया जी सी पतला दिखाई रहता है। हम कहते ना ठीक है, देखेंगे। योजना सेंक्शन अथी प्लान प्लस में है, जब राशि आएगा तो उसको बनवा देंगे। इसी बीच कल वहीं के कोई लोग बोले कि नहीं से बोले थे कम से कम मट्टी से बराबर कर देते ना। तो हम बोले कि ठीक है, आप लोग गिरवा दीजिए और उसको बराबर कर दीजिए, क्या दिक्कत है। जब सेंक्शन हो जाएगा रोड उसमें फिर उसमें काम कर लीजिएगा।
तो वही आजकल गर्मी के दिन में ट्रैक्टर वगैरह रात में ही चलता है अधिकांशतः। तो वह उसी में दो चार ट्रिप हम बोले थे कि दो चार दस ट्रिप देकर छिटके पखला ढक दीजिए ताकि लोगों को ठेस नहीं लगे, चलने में फिर ठेस लगता है। इसीलिए लोग गिरा कर करा था। तो वहाँ के लोगों का दिमाग में आ गया कि लगता है जो ना नरेगा से है या मुखिया जी कोटा से है, तो न जो ना नरेगा से स्वीकृति है और न मुखिया जी का फंड से है। वो ऐसे ही वो पत्थर में ठेस लग रहा था, ऐसे लोग उसको बराबर करके छिपा रहे थे पत्थर को कि ताकि आदमी को ठेस ना लगे, और उसमें कोई विशेष बात नहीं है।
मतलब वो विदाउट मुखिया कोटा वगैरह है ना, मतलब वो पर्सनली वो काम किया जा रहा है।
जी, तो उसमें कोई किसी तरह का फंड का उपयोग नहीं किया गया है और ना मुखिया जी माध्यम से वहीं के लोग बोले थे, तो हम बोले ठीक है, कहीं से ट्रैक्टर मिलता है तो दो चार गाड़ी गिरा करके उसको पत्थर को छिपा दीजिए ताकि आदमी को आने जाने में दिक्कत ना हो। और वो जो ना तो स्वीकृत प्लान प्लस में है, अगला राशि आएगा तो बनबे करेगा।
R9Bharat से रामाशीष कुमार की रिपोर्ट, नावाजयपुर थाना पलामू।